इस वीडियो में हम order by clause का use देखेंगे कि हम order by clause कैसे use करते हैं मैं अपने ब्राउजर में localhost के साथ अपनी SID application open करते हूँ localhost sidsid.php database select की world अब एक query लिखते है SQL की select name from अपने table का name लिखते हैं हमारे table का name ने पहले एक से किने code लिखते हैं select name from country semicolon go हमारे पास सारा names का record आ गया जोन जोन सा record था हमारे country के table में देखें अब हम order हमारे पास A उपर है then N है then U है then again A है then F है अगर इसको हमने ascending order में करना है या descending order में करना है या एक sequence में करना है तो मैं order by का clause यूज़ करूँगी order by name semicolon अब देखें हमारे पास A आ गया है then B आ गया then C then D आ गया नीचे तो इसी तरह हमारे पास सब कुछ order में आ गया है E F G हमारे पास by default order by जो होता है ascending order में होता है अगर हम लोगों ने इसको descending में करना है तो हमारे पास एक और keyword है D E S E semicolon तो यह हमारे पास सारा data descending order में आ गया है हमारे पास Z पहले है then उसके बाद सारा ulti counting ulti alphabet चल रही है Z Y W V अगर हम लोगों ने इसको ascending में करना है तो वैसे तो by default order by ascending में होता है मगर A S C का keyword इसको ascending में show करवा देता है देखें यह सारा नीचे तक ascending है इस तरह आपका order by clause हुआ कर रहा है इसी तरह अगर आपने name के इलावा किसी और record का देखना है तो मैं continent को भी add कर देती हूँ अब हम order by name के इलाव की जगा पर अगर हम continent कर देते हैं तो देखें अब हमारे पास दो records आएंगे या दो columns आएंगे name का आएगा और continent का आएगा जो के order by होगा continent से देखें अब हमारे पास Asia उपर आ रहा है उसके बाद वो सारा record आएगा जो Asia के बाद किसी और continent का होगा तो इसी तरह हम सारा कुछ select कर लेंगे अगर हम लोग region में जाते हैं region को भी include कर लेते हैं तो हमारे पास continent जो है हमने descending में कर लिया है name हमारे पास ascending में होगा और region भी हम ascending में लेंगे continent जो होगा वो descending होगा South America होगा और इसके बाद Antarctica होगा देन आगे देख लें हमके पास सारा कुछ उसी तरह है हमारे पास region जो है वो ascending है